महाशिवरात्रि का महत्वपूर्ण समय नजदीक आ चुका है और ऐसे में आपको MAHAKAL की नगरी लिए चलते हैं, दिखाते हैं MAHAKAL की नगरी में MAHAKAL के भक्तों का किस तरह से सैलाब उमड़ पड़ा है। MAHADEV की बारात में शामिल होने के लिए, MAHADEV का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए बड़ी संख्या में लोग उज्जैन का रुख कर रहे हैं। उज्जैन में महाशिवरात्रि के विशेष अवसर पर 44 घंटे तक MAHAKAL मंदिर का पट खुला रखा जाएगा। रात 18 फरवरी की दो बजकर तीस मिनट से 19 फरवरी की रात 11 बजे तक शयन आरती के बाद पट बंद किया जाएगा और ऐसे में MAHAKAL के भक्त लगातार 44 घंटे तक इस विशेष अवसर पर MAHAKAL का आशीर्वाद प्राप्त कर सकेंगे। इसको लेकर तैयारियां पूरी हो चुकी है। जिला प्रशासन भी रुद्राक्ष महोत्सव को लेकर श्रद्धालुओं के उज्जैन पहुंचने को लेकर भी सतर्क नजर आया। जिला प्रशासन ने हालांकि ऐसा अंदाजा नहीं लगाया था कि इतनी बड़ी संख्या में भक्त MAHADEV के दर्शन के लिए पहुंचेंगे। भक्तों की संख्या तेजी से बढ़ती रही और करीब 10 लाख श्रद्धालुओं के महाशिवरात्रि के अवसर पर यहां दर्शन करने की पहुंचने की संभावना देखी जा रही है। प्रशासन ने इसके मद्देनजर ट्रैफिक रूट्स को डाइवर्ट किया है। खासतौर पर इंदौर और देवास से आने वाले रास्तों से वाहन और यात्रियों को डाइवर्ट किया गया है। वहीं चार बड़े पार्किंग स्थल के साथ कुल आठ पार्किंग स्थल तैयार किए गए हैं। वहां निःशुल्क बस सेवा द्वारा श्रद्धालुओं को मंदिर तक ले जाने की भी व्यवस्था की जा रही है और इसके लिए करीब 100 बसों की व्यवस्था की गई है ताकि रास्ते में ट्रैफिक जाम की स्थिति न बने। वहीं उज्जैन आने वाले लोगों पर नजर रखने के लिए टोल नाके को मॉनिटर किया जा रहा है। संख्या अगर और तेजी से बढ़ी तो वाहनों को टोल नाके के बाद ही बड़े मैदान में कुछ घंटों के लिए रोकने का फैसला लिया जाएगा। इस बीच थोड़ी अव्यवस्था के कारण वहां सीहोर में भगदड़ की भी स्थिति आ बनी थी। हालांकि प्रशासनिक मुस्तैदी और भक्तों के संयम से एक बड़ा हादसा टल गया। वहीं श्रद्धालुओं के लिए ये यात्रा सुविधाजनक हो, इसको लेकर शौचालय, पीने के पानी और अन्य व्यवस्थाओं पर भी प्रशासन की नजर है। सभी श्रद्धालु नरसिंह घाट चौराहे से MAHAKAL मंदिर में प्रवेश कर सकेंगे। MAHAKAL के दर्शन के लिए श्रद्धालुओं की बढ़ती संख्या को देखते हुए प्रशासन ने और भी बड़ा फैसला लिया कि आने वाले दो दिनों तक MAHAKAL लोक घूमने पर पूरी तरह से प्रतिबंध रहेगा। MAHAKAL लोक के रास्ते का इस्तेमाल सिर्फ श्रद्धालुओं को मंदिर में प्रवेश के लिए दिया जाएगा।
और MAHAKAL लोक में श्रद्धालु अभी नहीं घूम सकेंगे। हालाँकि प्रशासन के इस फैसले से वहाँ पहुँचे श्रद्धालु थोड़े निराश जरूर नजर आए। प्रशासन ने कहा कि 10 लाख श्रद्धालुओं को एक दिन में दर्शन कराना सबसे बड़ी चुनौती होगी। अलग-अलग राज्यों से, यहाँ तक कि विदेशों से भी MAHAKAL के भक्त उनकी नगरी में, उज्जैन में उनके दर्शन के लिए पहुँचे हैं। पूरे शहर और पूरे भक्तों के सैलाब पर नजर रखने के लिए सीसीटीवी कैमरे चप्पे-चप्पे पर लगाए गए हैं, जबकि इस MAHASHIVRATRI के विशेष अवसर के लिए उज्जैन को दुल्हन की तरह सजाया गया है। MAHASHIVRATRI पर्व के मौके पर उज्जैन में कई खास आयोजन हो रहे हैं। उनमें से एक 21 लाख दीपक एक साथ जलाए जाने के कीर्तिमान को लेकर भी श्रद्धालुओं में खासा उत्साह है। वहीं श्रद्धालुओं के साथ भजन मंडली के लोग भी गाते बजाते बाबा की बारात में शामिल होने को पहुँचे हैं।